हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए mabr का चैप्टर नंबर टू लेकर आया हूँ, जिसका नाम है hand and power tools. आशा है आपको मेरे वीडियो से, मेरे पढ़ाए गए वीडियो से कुछ हेल्प मिल जाए तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा। तो आइए देखते हैं आज की टॉपिक। तो hand and power tools, इसकी बात करते हैं। hand and power tools होते क्या हैं? तो देखो, आप अभी आईटीआई कर रहे हो, आईटीआई के अंदर वर्कशॉप है, उसके अंदर जो भी आप इस्तेमाल कर रहे होते हैं औज़ार, उसके बारे में आपको पता होना बहुत ज़रूरी है। तो जो हाथों से प्रयोग किए जाते हैं उसे हैंड टूल्स कहते हैं, यानी कि हाथों द्वारा जो भी औजार होते हैं, जैसे कि आपका हेक्सा हो गया, हेक्सा मतलब आरी, हेक्सा हो गया, उसके बाद स्पिनर हो गया, ये जितनी भी औजारें हैं वो हाथों द्वारा चलाई जाती हैं, हाथों द्वारा काम में आती हैं, तो इसे हैंड टूल्स कहते हैं। power tools की बात करते हैं हम, तो जो वर्कशॉप में जो आपके बाह्य शक्ति के द्वारा जो संचालित होती है उसको power tools कहते हैं। जैसे power tools में आपके जो वर्कशॉप में आपने देखा होगा कि आपको कंप्रेसर के कंप्रेसर लगा हुआ होगा, उसके द्वारा आप पावर हेक्सा चलाते होंगे, ड्रिल मशीन चलाते होंगे, तो ये power tools होती हैं। तो जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है चैप्टर नंबर टू का, औजारों का वर्गीकरण। मतलब हम बहुत वर्कशॉप में बहुत सारे औजारों का हम प्रयोग करते हैं, उनका ही वर्गीकरण किस प्रकार है आइए हम देखेंगे, क्योंकि एक साथ तो इतने सारे नहीं देख सकते हैं। तो फ़िलहाल हम मापने वाले औजार, जो हमारा पहला है मेजरिंग टूल्स, उसको आज हम जानेंगे और सीखेंगे कि ये क्या होता है। तो आइए देखते हैं मेजरिंग टूल्स, ठीक है। उसके बाद दूसरे नंबर टॉपिक है आपका मार्किंग टूल्स, यानी निशान लगाने वाले या मार्क मार्किंग के औजार। कटिंग टूल्स काटने वाले औजार। असेंबलिंग एंड डिसमेंटलिंग यानी खोलने व बांधने वाले औजार। लेकिन आज जो है हम इस वीडियो के अंदर मेजरिंग टूल्स को कवर करेंगे, क्योंकि एक साथ तो वीडियो बनाया नहीं जा सकता, बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो इसीलिए आज हम सिर्फ एक ही टॉपिक को क्लियर करेंगे जिसका नाम है मेजरिंग टूल्स। तो आइए देखते हैं मेजरिंग टूल्स क्या होता है। तो किसी नए जॉब या पार्ट को बनाने के लिए या फिर ख़राब पार्ट्स को ठीक करने के लिए सबसे पहले उसकी माप लेने की आवश्यकता होती है, जिसे मापने वाले औजार कहते हैं। जैसे लंबाई नापने के लिए स्टील रूल का प्रयोग किया जाता है। यानी कहने का मतलब ये है कि आपको कोई भी जॉब दी जाती है और बोला जाता है कि आपको इतने एम एम का एक जॉब बनाना है। जॉब यहाँ पे नौकरी वाली नहीं है भाई, यहाँ पे आपको एक मेटल का पार्ट दिया जाएगा वर्कशॉप के अंदर और उसको फिनिशिंग करना या उसको उसको कोई साइज देना, उसको कहते हैं एक जॉब, पार्ट होता है एक मेटल का। तो आपको कोई भी जॉब दिया जाएगा और कह दिया जाएगा कि आपको 10 एम एम का ये जॉब बनाना है, तो आप कैसे बनाओगे? तो उसके लिए सबसे पहले आपको तो यही करना पड़ेगा कि आपको माप लेना माप लेना है, तभी तो आप बना पाओगे। तो उसके लिए आप क्या यूज़ करोगे? स्ट्रीट रूल यानी फुट्टे का इस्तेमाल करोगे आप। तो यही है। उसके बाद दूसरा कहता है बाय डायरेक्ट मेजरमेंट, प्रत्यक्ष माप द्वारा। इसके अंदर क्या होता है ये देखते हैं। जिस विधि में किसी जॉब को नापते समय किसी दूसरे औजार की आवश्यकता ना पड़े उसे प्रत्यक्ष माप कहते हैं, जैसे street rule, micrometer, vernier caliper. इसमें कहा गया है कि जो आप किसी चीज़ को नापते हैं उसको सिर्फ एक ही एक ही टूल से आप उसकी माप ले लेते हो। जैसे फुट्टा है उस पर सारी रीडिंग रखी होती है, उस उसके लिए किसी और चीज़ की आवश्यकता नहीं होती है। फुट्टे पे सारी रीडिंग होती है, आपने देखा होगा। तो उसी के द्वारा एक ही टूल्स के हम पूरा माप ले सकते हैं, यानी लंबाई नाप सकते हैं और चौड़ाई भी नाप सकते हैं। तो उसको कहते हैं बाय डायरेक्ट मेजरमेंट, प्रत्यक्ष माप द्वारा। उसके बाद दूसरा है बाय इनडायरेक्ट मेजरमेंट, यानी अप्रत्यक्ष माप। इसमें क्या होता है, जिस विधि में किसी जॉब को मापते समय दूसरे औजार की आवश्यकता पड़े उन्हें अप्रत्यक्ष माप कहते हैं, जैसे इनसाइड कैलिपर, आउटसाइड कैलिपर का प्रयोग करके स्टील रूल माइक्रोमीटर से माप की रीडिंग ली जाती है। इसके अंदर क्या होता है, आपको कोई भी माप लेने के लिए किसी दूसरे टूल्स का आवश्यकता पड़ती है, उसे क्या कहते हैं, बाय इनडायरेक्ट मेजरमेंट। ठीक है, इसमें क्या होता है, आपको किसी दूसरे टूल्स का उपयोग किया जाता है किसी चीज़ का माप लेने के लिए। आइए देखते हैं आगे हम। तो हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है उसका नाम है स्टील फुट रूल। ये एक फुट्टा की तरह होता है, ये फुट्टा ही है। तो आइए देखते हैं ये क्या होता है। स्टील फुट रूल लंबाई को 12 भागों में बांटा जाता है। इन 12 भागों में से प्रत्येक को एक इंच कहते हैं, अर्थात एक फुट में 12 इंच होते हैं। स्टील फुट रूल के एक साइड ब्रिटिश प्रणाली दी होती है तथा दूसरी तरफ मीट्रिक प्रणाली होती है। तो आपने देखा होगा आपके जो स्केल होगा वो छः इंची का भी आता है और एक फुट का भी आता है, यानी कि बारह इंची का। तो उसके अंदर आपने देखा होगा ऊपर जो होता है आपका मीट्रिक प्रणाली में लिखा हुआ होता है और नीचे होता है ब्रिटिश प्रणाली में, तो आपको पता होगा। तो एक इंच में पच्चीस पॉइंट चार एम एम होता है, ये हमेशा आप याद रखें, टेस्ट में या पेपर में यह आएगा आपका। एक एम एम में एक हज़ार माइक्रोन होते हैं और एक सेंटीमीटर में दस एम एम होता है। यह हमेशा आपको ध्यान में रखना है, क्योंकि जब भी आपको टीचर बोलेंगे कि हमको इतने एम mm का एक जॉब बनाकर दो, दस एम mm का हो, बीस एम mm का बोल दें आपको, तो आपको ये पता होना चाहिए कि एक सेंटीमीटर में कितने एम mm होते हैं। तो जब आपको पता होगा कि एक सेंटीमीटर में दस एम mm होंगे, तो आपको अगर कह दिया जाएगा कि मुझे दस एम mm का एक जॉब बना कर दो, तो आप आराम से माप कर उसे दे सकते हो जॉब बनाकर टीचर को। तो आइए दूसरी टॉपिक है steel measuring tape. Steel measuring tape क्या होता है, आइए देखते हैं। लंबी दूरी को नापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? ये स्प्रिंग स्टील का बना होता है। ये पाँच फुट, दस फुट, पचास फुट, एक सौ फुट तक के आते हैं, जिन्हें एक केसिंग के अंदर लपेटा जा सकता है। आपने देखा होगा राजमिस्त्री को, वो एक मेजरिंग स्टील मेजरिंग टेप लिया हुआ होता है। आपने देखा होगा मिस्त्री जो काम कर रहे होते हैं उनके पास एक टेप सा होता है जो नापने के लिए यूज़ किया होता है। तो ये वही होता है स्टील मेजरिंग टेप। इसके अंदर क्या होता है, पाँच फुट, दस फुट, पचास फुट, इसको लंबी दूरी को नापने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि फुट्टे से तो इतना लंबा नाप नहीं सकते, इसीलिए मेजरिंग टेप होता है। इसको काफ़ी दूर तक नाप सकते हैं, जैसे पाँच फुट तक, दस फुट, पचास फुट, एक सौ फुट तक के भी आते हैं और आप ना माप सकते हैं। इसको क्या है, केसिंग के अंदर लपेटा जा सकता है, मतलब इसको एक डब्बी होती है और केसिंग की तरह उसके अंदर लपेटा जाता है। आपने देखा ही होगा, मिस्त्रियों के पास हो, होता है। तो जो हमारा नेक्स्ट जो टॉपिक है उसका नाम है कैलिपर। अब कैलिपर क्या होता है, आइए हम बताते हैं आपको कैलिपर क्या होता है। तो जब हम किसी जॉब को नापने के लिए स्टील फुट रूल का प्रयोग करते हैं तो स्टील रूल से नाप लेते समय कुछ अंतर रह जाता है, इसलिए इस कमी को दूर करने के लिए कैलिपर का प्रयोग किया जाता है। यानी कहने का मतलब यह है, जब आप स्टील फुट का इस्तेमाल करते हैं किसी को, किसी भी जॉब को मापने के लिए, तो उसके अंदर कुछ अंतर रह जाता है, उसी को नापने के लिए हम कैलिपर का प्रयोग किया जाता है। ये कार्बन स्टील या माइल्ड स्टील का बना होता है। ये हमेशा आप याद रखें कि जो टूल्स है वो किस चीज़ का बना होता है, क्योंकि ये पेपर में अक्सर पूछा जाता है, तो आपको याद रखना चाहिए कि जो कैलिपर है वो कार्बन स्टील या माइल्ड स्टील का बना होता है। इसकी जो है दो टांगे होती हैं और एक हेड है। ये तीन प्रकार के होते हैं तथा काम के अनुसार ही इनका नाम रखा गया है। ठीक है, आप अपनी बुक में देख सकते हैं, आपको आराम से दिख जाएगा कैलिपर। अब आते हैं ये जो तीन प्रकार के होते हैं उनमें से हम देखते हैं पहला क्या है, आउटसाइड कैलिपर। ये क्या होता है, आइए देखते हैं। आउटसाइड कैलिपर से किसी जॉब का व्यास बाह्य माप ली जा सकती है। इससे क्या होता है, किसी भी जॉब का बाह्य माप ली जा सकती है, किसी भी जॉब का।
इसकी लेग टेपर होती है और अंदर की ओर मुड़ी हुई होती है। आपने देखा होगा चित्र में, अपनी बुक में देखिए, वो थोड़ी सी मुड़ी हुई होती है ताकि यह किसी जॉब का माप लेते समय उसके साथ ना लगे। यह लंबाई, चौड़ाई तथा मोटाई को आसानी से माप सके। ये क्या क्या मापता है? लंबाई को भी नापता है, चौड़ाई को भी, मोटाई को आसानी से माप सके सकता है। इसके किनारे पतले रखे जाते हैं ताकि ठीक से मापा जा सके और उनका कोण 90 डिग्री का होता है। तो इसको इस कदर रखा जाता है ताकि ये सही माप सही माप नाप सकते हैं ये। उसके बाद जो हमारा नेक्स्ट जो टॉपिक आता है, जो दूसरा है इनसाइड कैलिपर, ये भी इसी की तरह होता है। आइए देखते हैं क्या है। ये कैलिपर द्वारा किसी जॉब के छिद्र के आंतरिक के व्यास की माप लेना और खांचे की चौड़ाई का माप लेने का कार्य किया जाता है। इसकी टांगें टेपर होती है, उसी की तरह होती है ये भी, और पॉइंट सीधी होती है। इसकी दोनों टांगें थोड़ी सी बाहर की ओर झुकी हुई होती है। ये कार्बन स्टील और माइल्ड स्टील के बनाए जाते हैं। इन दोनों का हमेशा ध्यान रखना कि ये कौन से स्टील से बनाए जाते हैं, ये हमेशा पेपर में आपसे पूछ सकते हैं। तो ये कैलिपर क्या है, इस कैलिपर का कहाँ उपयोग होता है कि आप जब भी कोई जॉब बना रहे होते हैं और उसके छेद के आंतरिक व्यास की माप लेना हो तो हम इनसाइड कैलिपर का प्रयोग करते हैं। ये क्या करता है, खांचे की चौड़ाई का माप लेने का भी कार्य करता है। आइए तीसरे नंबर का देखते हैं, क्योंकि ये तीन थे। Odd leg caliper, odd leg caliper क्या होता है वो भी हम देखते हैं। ये कैलिपर मुख्यतः मार्किंग करने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। यह गोल जॉब के मध्य बिंदु या जॉब पर समानांतर लाइन लाने के लिए भी प्रयोग लाया जाता है। इसको भी आउटसाइड कैलिपर की तरह खोला और कसा जाता है। यह कार्बन स्टील के बनाए जाते हैं। इसका प्रयोग कहाँ होता है? किसी गोल जॉब, किसी गोल जॉब के जो मध्य बिंदु या जॉब पर समानांतर लाइनें लगाने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। हमेशा ध्यान रखें आप। आइए नेक्स्ट टॉपिक को हम देख लेते हैं, जो चौथा है हर्मो हर्मोफ्रोडाइट कैलिपर। इसका नाम जो है हमारा, आप देख सकते हैं, हर्मोफ्रोडाइट कैलिपर। इसका कहाँ पे उपयोग किया जाता है? इसका भी उपयोग किया जाता है लेकिन बहुत कम। आइए देखते हैं। इसके द्वारा किसी गोल सॉफ्ट के केस पर केंद्र का चिन्ह अंकित किया जाता है। मतलब इसमें क्या होता है, किसी भी गोल सॉफ्ट का जहाँ या केंद्र पर आपको निशान लगाना हो तो आप इसका उपयोग कर सकते हैं। हर्मोफ्रोडाइट, इसका नाम भी थोड़ा अजीब है लेकिन आपको याद करना पड़ेगा। या फिर चौरस जोब पर समानांतर रेखाएँ खींची जा सकती हैं, इसे जैनी कैलिपर भी कहते हैं। एक बात और याद रखना है, इसको जैनी कैलिपर या जैनी कैलिपर भी कहते हैं। यह हमेशा पेपर में पूछने को आता है कि हर्मोफ्रोडाइट कैलिपर को किस नेम से जाना जाता है, तो आपको ये बताना होगा जैनी कैलिपर। दूसरा आता है माइक्रोमीटर क्या होता है, उसको आज हम देखते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा, किसी भी जॉब की लंबाई, चौड़ाई, मोटाई नापने के लिए स्टील फुट रूल का प्रयोग किया जाता है। स्टील फुट रूल से एक बटे चौंसठ या जीरो पॉइंट पचास मिलीमीटर तक सही माप लिया जा सकता है, मगर इससे सुषम माप लेने के लिए माइक्रोमीटर का प्रयोग किया जाता है। तो क्या होता है, आपका जो स्केल होता है, फुट्टा होता है, उससे क्या है जी, उससे जो उससे जो कम माप लिया जा सकता है वो किससे लिया जा सकता है, मिली किससे लिया जा सकता है, आप आपको माइक्रोमीटर से आप नाप ले सकते हैं। जीरो पॉइंट पचास मिलीमीटर तक सही माप लिया जा सकता है। इससे अगर वो जो जीरो पॉइंट पचास मिलीमीटर है, अगर आपको इससे इससे भी कम नाप लेना हो तो आपको माइक्रोमीटर का प्रयोग करना पड़ेगा। माइक्रोमीटर भी कई कई मतलब साइज में आते हैं, जैसे 25 से 50, 50 से 75, 75 से 100। तो आपको देखना पड़ेगा कि आपको कौन सा जॉब नापना है, उसके हिसाब से आपको लेना पड़ेगा। तो ये होती है माइक्रोमीटर। माइक्रोमीटर का एक चीज़ और आप ध्यान में रखें, इसकी जो लीस्ट काउंट होती है zero point zero zero one M M होता है। ये हमेशा याद रखें, पेपर में पूछने को आता है। अब आते हैं वर्नियर कैलिपर। ये भी एक मापने वाला औजार है। इस यंत्र के द्वारा किसी भी जोब के बाएँ, भीतरी तथा गहराई आदि मापों को मीट्रिक प्रणाली में तथा ब्रिटिश प्रणाली में मापा जा सकता है। इसका आविष्कार फ्रांस में रहने वाले पियरे वर्नियर नामक व्यक्ति ने सन 1630 ईस्वी में किया था। इसमें जो है आपको किसी भी जॉब का या भीतरी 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 माप लेना हो या गहराई में माप लेना हो तो आप वर्नियर कैलिपर का प्रयोग करके आप ले सकते हैं। अगर कोई भी जॉब है या कोई वस्तु है जिसको हमें गहरी माप लेना हो तो हम फुट्टे से तो ले नहीं सकते, तो उसके लिए क्या होता है, वर्नियर कैलिपर होता है, उस उससे हम आसानी से ले लेते हैं इससे माप। तो जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है उसका नाम है सरफेस गेज। सरफेस गेज का प्रयोग एक्यूरेट मार्किंग के लिए किया जाता है।
जो सरफेस गेज है उसमें क्या होता है, किसी जॉब को अगर हमें एक्यूरेट मार्किंग लाना है तो सरफेस गेज का हमें प्रयोग करना पड़ेगा, तो हमें बिल्कुल एक्यूरेट मार्किंग देखने को मिलेगी। इससे मार्किंग ब्लॉक स्क्राइबर ब्लॉक भी कहते हैं। इसको क्या कहते हैं, आपको ब्लॉक स्क्राइबर ब्लॉक भी कहते हैं। इसमें बेस, पिलर, ब्लॉक, नट व स्क्राइबर होता है। स्क्राइबर के दोनों सिरे निकोले हो, होते हैं, वह एक सिरा 90 डिग्री के कोण पर मुड़ा होता है। इसमें क्या होता है, आप किसी भी जॉब को मापने के लिए इसके अंदर एक बोल्ट होता है, पिलर होता है, आप लॉक कर सकते हैं और आराम से एक बिल्कुल एक्यूरेट मार्किंग आ जाएगी। क्योंकि आप जब भी किसी को माप लेना चाहो तो आपने रख लिया, जैसे एक एम एम से आपको दस एम एम के बीच की दूरी लेनी है तो आपने एक एम एम को रखा और दस एम एम की दूरी पे रखा और उसको लॉक से नट कर, लॉक नट कर दिया और फिर आपने इस स्केल फुट रूल लिया और उससे देखा तो आपको बिल्कुल एक्यूरेट मार्किंग आ जाएगी। उसके बाद जो हमारा लास्ट टॉपिक है वो है ट्राई स्क्वायर। ट्राई स्क्वायर इसको हिंदी में शायद बुनिया भी कहते हैं। ट्राई स्क्वायर द्वारा किसी जॉब की आंतरिक एवं बाह्य सतह की समकोणता की जांच की जाती है। मतलब इसमें क्या होता है, आंतरिक एवं बाह्य दोनों, दोनों प्रकार से आप इसे चेक कर सकते हैं किसी जॉब की। और ये क्या है, ये जॉब, ये जॉब का 90 डिग्री का एंगल भी बताता है ट्राई स्क्वायर। ये एक प्रकार का परीक्षण व मार्किंग औजार है। इसके दो बड़े भाग होते हैं, सिर्फ इसके दो ही बड़े भाग होते हैं। एक पहला जो है ब्लेड, दूसरा स्टोक होता है, बहुत छोटा सा होता है, आपने कई दुकानों पर भी देखा होगा। आप वर्कशॉप में जब काम कर रहे होंगे तो आपको ये देखने को मिलेगा, क्योंकि आपको जॉब की जो है 90 डिग्री का एंगल चेक करना पड़ेगा और जो आंतरिक एवं बाह्य सतह है उसकी भी माप लेने के लिए इससे चेक करना पड़ेगा। उसके बाद कार्बन, ये जो है कार्बन स्टील के बनाए जाते हैं और स्टोक जो है कास्ट आयरन स्टील या एल्यूमिनियम का बनाया जाता है। तो आज के लिए इतना ही। अम, इससे जो नेक्स्ट जो रह जाएगा हमारा वो हम नेक्स्ट पार्ट में क्लियर करेंगे। तो ये पार्ट वन था, पार्ट टू भी मैं जल्दी बना दूंगा जैसे जैसे, लेकिन आपको जल्दी ही मैं क्लियर कर दूंगा। तो आशा है आपको मेरी वीडियो से कुछ हेल्प मिली हो, हेल्प मिली होगी। और अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आए तो आप लाइक ज़रूर करें। मैं कोशिश करूंगा इससे और भी अच्छा पढ़ाने की।